मादे प्रजस के उमरिया जीला मुख्याले में सिंधी समाज के तो शहर के करीब एवं जरुरत मंद लोगों को सबजी वित्रण करके एक बड़ा समाजिक कारी किया गया है जहां लोकडाउन के दरान बंद की स्थिती बनी होई है लोग कोरोना वारत से बचने के लिए अपने अपने घरों में मौजूद है एवं जरुरी सामगरी लेने के लिए चिंतित है वहीं और सहाई एवं जरुरत मंदों के लिए सिंधी समाज द्वारा सबजी एवं अनि सामगरी पहुचाने का सराहनिय प्रयास किया जा रहा है यह वा सिंधी समाज द्वारा लोगों को सामगरी पहुचाने का तीन दिवसी संकल्प लिया गया है एवं जीला मुख्याले के हर वाडो में जाकर लोगों को सहयोग प्रदान की जा रही है इसके पुर्व में भी सिंधी समाज के दोरह जीला मुख्याले के वाडों को सेनिटाइस किया गया अवं पुलिस जवान अवं कोरोना फाइटर्स पत्रकार बंदू को मास्क सेनिटाइजर और गलब्स उपलब्द कराये गया वहीं इस दोरह समाज के प्रति सिंधी समाज के सभी लोगों का योगदान सराहनीय रहा है पेशे उमड्या से शंकर सिंकीह खास रिपूर यह देना लिया कि अन्य समाज के दोरह जिस पिकार जो है सरो किया जा रहा है उसकार हम लोग भी विशेशू के आदवासी बस्तियों जो आपर तरीम संख्यास पिछडी जातियां रहती हैं वहाँ पर लागडाउन का उलंगन यह लोग न करें हो यह बयाद ना है उनके लिए हम लोगों ने दस-दस किलो सब्जी पुते घर तो देने का निमें लिया और हम लोगों ने घर कर पहुंचाया सब कूंको कॉंचाया उसके अलावा हम लोगों यह बहु है उनको भी पहुंचाने का किया जिसक्टराइज के लिए गाडी हम लोगों कgreg शुलाई इनको नगर को है हम लोगोंने शिब्राइज का कि यह संदी समाज के लोग है कि हमने यह मैसूस किया है कि जब पिछले दिनों दो तीन घंटे के लिए यह लागडाउन खोला जाता था तो सब्जी मंडी पर ऐसी भीड लगती थी और वहां ऐसा लगता था कि सोसल डिस्टेंसिंग के लीमों का पालन नहीं हो पा रहा है तो एक ऐसा मात्वकून हिस्सा है कि शहर के लोग तो चीदे हैं जो लोग सब्जी उत्पाधित कर रहे हैं और उनकी सब्जी भीके गी नहीं तो उनके घर में चूलानी जलेगा जो ट्रांसपोर्ट पे लगे हुए लोग है अगर वो इस ट्रांसपोर्टेशन का का काम नहीं क होंगी तो यह बहुत अच्छी बात है इससे कम से कम लोग घरों से बाहर नहीं निकलेंगे क्योंकि घर से बाहर निकलने की एक बज़े ये भी थी कि सब्जी लेने दूद लेने उनको घर से बाहर जाना पड़ता था तो सिंध समाज के लोगों ने जिस उत्साह का और जिस धायरे का और जिस साहस का परिचे दिया है क्योंकि ऐसे वक्त में घर से बाहर निकलना ये अपने आप में बड़ा कठिन काम है हर आदमी डरा हुआ है साहमा हुआ है बावजुद इसके उन्होंने इस बात का भीड़ा उठाया कि हम लोगों के घरों तक सब यह पहुचाए है कि अगर कहीं कोई चूक या ला परवाही हो गई तो उसकी भापाई नहीं होगी जो स्थिती है वो है हमारे ग्रामेर समाज की ओ रूर दराज है हम कहते तो है कि वह पहुच्वीयन वहीं नहीं है परन। आज बिसी आ जानते हैं कि सड़कें किसी हद तक ही जा पाई है उ जहां पर दूर दराज पहाड़ों पे लोग निवास कर रहे हैं उनके साथ और भी बड़ी कठीन समझ्चाय हैं मैं वहां पर जहां समाजी संग्ठरों के लोग नहीं जाते हैं और वहां कम से कम पंचायतों के लोग हैं और गामी ने इलाकों में काम करने वाले सामजी को बेंचने के लिए सहर आ रहा है कुछ चीत उतपादट Hmm अगर जंगल सई के लिए आ रहे है आज उनकी आवाज आहीं पर रोक लग दी है और उनके लिए नहीं को सारे काम बंदपड़े हुएं खेतों में मजदूरी नहीं है रोजगार गारंटी के काम हो नहीं रहे हैं ऐसी हालत में उनकी स्थितियां बहुत खराब हैं तो मैं अभी इच्छा करता हूँ प्रसासन के लोगों से पंचायत के लोगों से और समाजी कारिकरताओं से उनका जहां नेट वर्क हो ऐसे ग्रामीर दूर दर ह कर रहा है हर घर में जाकि जो बजार निकलना बंध हुआ है जो अधेयर नहीं निकल पाँ खर से उनके लिए हम घर घर जाकिस नई मुत्र कर रहा है और ऋसन को यहीं बहूं है कि क्यों नामटरी टूरीब तो जिसके तहत हम लोगों ने कल से सभी वाडों में गरीब आदिवासी बस्तियों में जाकर सब्जियां वित्रित कर रहे हैं और लोगों को यह बोल रहे हैं कि आप घरों में रहें सुरक्षित रहें आपको किसी तरह की कमी नहीं होने दी जाएगी हमारे समाज द्वारा यह एक मानों सेवा ही माधों सेवा है उसको देखते हुए यह निर्णा लिया गया रहा है कानना बाद है इन लोगों को सांथ सांथ अभी कुछ लोगों को मिला भी नहीं है उनके यहां भी पहुंचना चाहिए इस प्रकार से जो है इन लोगों का बहुत सराहनी काम है सदा ऐसे धार्मी काम करते ही रहना चाहिए करोना की चलते पूरा देश का घर में बैठे- इसकी लोग तो सबसे हमारा नुगरे है।